हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, आज के अपने इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मेजर जनरल सतबीर सिंह। जी हाँ, जो iesw के चेयरमैन भी हैं, उन्होंने DESW department of ex serviceman welfare को एक लेटर लिखा है। उस लेटर में क्या बातें हैं वो सारी इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। उन्होंने PMR प्री मैच्योर को लेकर एक लेटर लिखा है, उसमें उन्होंने कुछ बातें कही हैं। तो देखिए, इस लेटर पे दो तरफ से देखा जा सकता है कि क्या मेजर जनरल जो सतबीर सिंह है उनका जो लेटर है PMR को ORP का हक दिलाना है उस लेटर का असली उद्देश्य, या सरकार की तरफदारी करना है। तो क्या है पूरा इसको एनालिसिस करेंगे हम अपने इस वीडियो में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, सबसे पहले हम देखते हैं वो लेटर जो यहाँ पर भेजा गया है, इंडियन एक्स सर्विसमैन मूवमेंट। तो देखिए, ये जो है आपका 10 जनवरी 2023 को Shri Vijay Kumar Singh IAS secretary ESW ex serviceman welfare उनको भेजा गया है। और देखिए टाइटल क्या है इसका, सब्जेक्ट है इसका request for correction of effective date of OROP benefits for PMR cases for armed forces. देखिए, जो आर्म्ड फोर्सेस के लिए PMR केसेस की जो डेट है उसमें कुछ आपको करेक्शन करना चाहिए, उसके लिए यहाँ पर रिक्वेस्ट किया गया है। अब देखिए वो प्रॉब्लम क्या है, वो आखिर करेक्शन कहाँ करने के लिए बोल रहे हैं। तो देखिए दो लेटर यहाँ पर आपके सामने दिखाए गए हैं, रेफर फॉलोइंग लेटर्स। पहला लेटर है 7 नवंबर 2015 का, देखिए जिसके ऊपर हमने कई वीडियो बना चुके हैं और काफ़ी डिस्कशन हो चुका है। और दूसरा जो मेन है वो भी 4 जनवरी 2023 को है, जो DESW की तरफ से सरकार ने जब कैबिनेट ने अप्रूवल दिया था OROP रिवीजन को, उसके बाद ये लेटर जारी हुआ था। तो दोनों लेटर में कुछ डेट का डिफरेंस है प्री मैच्योर को लेकर, वो क्या है वो भी हम जानेंगे। तो सबसे पहले हम इन दोनों लेटर्स को देख लेते हैं। सबसे पहले आपके सामने लेटर है 7 नवंबर 2015 वाला, उसमें हालांकि क्या मेंशन है वो देखते हैं सबसे पहले। तो उसमें लिखा गया है, जो फोर्थ पॉइंट है, personnel who opt to get discharge henceforth on their own request under rules, जो भी रूल्स दिए गए हैं thirteen three one one B one four और रूल सिक्सटीन बी ऑफ आर्मी। तो देखिए ये सब जो हैं उसमें जो लेटर है यहाँ पे साफ लिखा गया है will not be entitled to the benefit of OROP and it will be effective prospectively. तो सबसे पहली जो यहाँ पे है लाइन है कि ये सारे यहाँ पर मेंशंस किए गए हैं कि किन किन को जो है OROP का बेनिफिट नहीं मिलेगा। और ये लेटर 7 नवंबर 2015 का है, यानी ये जो है 7 नवंबर 2015 से आपको इनका बेनिफिट नहीं मिलने वाला है। अब बात करते हैं जो अभी लेटेस्ट लेटर जारी किया है 4 जनवरी 2023 को, उसमें उन्होंने लिखा है personnel who opt to get discharge with effect from, देखिए यहाँ पर जो डेट है वो है 1 जुलाई 2014 और जो हमारी पहली डेट थी वो थी 7 नवंबर 2015। तो देखिए 1 जुलाई 14 से लेके नवंबर 15 तक लगभग लोग 16 से 17 महीने में अगर ये रिटायर यहाँ पर हुए हैं, PMR गए हैं लोग, तो उसका बेनिफिट यहाँ पे इस लेटर में यानी 15 महीने सीधे सीधे कम कर दिए गए हैं। तो देखिए इसके रेक्टिफिकेशन के लिए यहाँ पर जो है लेटर लिखा गया है कि ये जो डेट है 1 जुलाई 2014 ना होकर 7 नवंबर 2015 हो, क्योंकि पहला लेटर ये जो था 7 नवंबर 15 को जारी किया गया। तो, तो इसका बेनिफिट देखिए बहुत सारे ऐसे प्रीमेच्योर होंगे जिनको मिल सकता है। तो एक देखिए बहुत ही अच्छी पहल है, ताकि ऐसा करने से क्या है, ये जो 15 महीने में प्रिया मैच्योर गए हैं, PMR गए हैं, तो देखिए उनको भी इस OROP revision के दायरे में लाया जा सकता है। ये तो हुआ इसका पहला पहलू। तो देखिए उन्होंने भी यही कहा है, तो DESW is requested to issue amendments that PMR cases who have been taken premature from armed forces on or after 7 November 2015 will not be entitled for OROP. However, PMR cases who have taken voluntary PMR from 1 जुलाई 2014 और देखिए 7 नवंबर यानी 6 नवंबर 2015 तक will be given full benefits of OROP and equalization of OROP due from 2019। तो देखिए उन्होंने क्या बोला है कि जो इस बीच में यहाँ पर PMR गए हैं तो देखिए उनको OROP revision का पूरा बेनिफिट मिलना चाहिए, क्योंकि जो 7 नवंबर 2015 का लेटर है वही देखिए बेस लेटर है OROP के लिए। तो उस डेट से यहाँ पर जो पहले का है 1 जुलाई जो 2014 है, 4 जनवरी 2023 के लेटर में है, उससे लेके यही 15 महीने जो आपके अप्रोक्स बैठते हैं तो इनका बेनिफिट जो है उन प्रीमेच्योर वालों को मिलना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे दो सवाल सबसे बड़े खड़े हो जाते हैं। ये लेटर जो है देखिए डिफेंस मिनिस्टर को गया है, उसके बाद जो आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, सब देखिए सब जगह ये लेटर उन्होंने भेजा है। तो इसका मकसद क्या है? तो एक तो ये है, तो देखिए ये बेनिफिशियल पॉइंट है कि आपको इन 15 महीनों का उन प्रीमेच्योर के लिए बेनिफिट होगा जो प्रीमेच्योर यहाँ पर गए हैं केवल लेटर में करेक्शन की वजह से। दूसरा पॉइंट यहाँ पे ये उठता है, क्या ये सरकार को बचाने की या सरकार की तरफदारी करने की कोशिश है? ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि देखिए जहां पर हम बात कर रहे हैं कि प्रीमेच्योर जितने भी लोग हैं सबको बेनिफिट मिलना चाहिए, क्योंकि defence के अंदर आप कहेंगे कोई भी ऐसा सिस्टम नहीं होता है कि आप अपनी मर्जी से वीआरएस वॉलंटरी रिटायरमेंट सिस्टम नहीं है, नहीं छोड़ सकते हैं। जो छोड़ते हैं तो वो सर्विस की कंडीशंस हैं, टर्म्स कंडीशंस हैं, उस आधार पर छोड़ते हैं। तो अगर आप वीआरएस यहाँ पर लागू नहीं है तो आप इन पंद्रह महीनों के लिए केवल क्यों मांग रहे हैं? आपको ये जो PMR है ये पूरे के पूरे PMR ग्रुप को ध्यान में रखते हुए मांगना चाहिए। तो क्या आप ये जो लड़ाई है PMR की, इसका दायरा कम करना चाह रहे हैं? तो ये दोनों वो सवाल यहाँ पर अभी उठ रहे हैं। हालांकि अभी लेटेस्ट ये है कि उनका एक ट्वीट भी आया था कि अब जो है, हालांकि इसके रिगार्डिंग PMR के रिगार्डिंग हम सुप्रीम कोर्ट में भी केस डालने वाले हैं। तो देखिए सबसे बड़ी चीज़ क्या है, ये जो मेजर जनरल सतबीर सिंह जी हैं, ये एक्स अगर मान सकें तो एक्स सर्विसमैन समूह तो साथ साथ में जो OROP है उसके देखिए हीरो बन के निकल के सामने आए हैं। जब भी कोई आंदोलन होता है, कुछ भी ऐसी चीज़ होती है, तो देखिए उसमें कोई एक आदमी हीरो बन जाता है। तो जैसे दिल्ली में आंदोलन हुआ तो देखिए अन्ना हजारे थे। अगर OROP का कोई आंदोलन की बात करें तो देखिए मेजर जनरल सतबीर सिंह का नाम सबसे ऊपर आता है। तो अब उनके ऊपर ये दायित्व है कि इस लड़ाई को, क्योंकि डिफरेंस ऑलरेडी ऑफिसर्स और जवानों में बहुत ज़्यादा है, तो उस आंदोलन को इस आधार पे आगे बढ़ाएं कि जवानों को भी लगे कि हाँ उनके साथ भी न्याय किया जा रहा है, ना कि केवल ऑफिसर ऑफिसर बैठ के आपस में ये बातें कर रहे हैं। आगे देखेंगे क्या होगा, सुप्रीम कोर्ट में क्या केस डाला जाएगा। हालांकि सबसे बड़ी बात यही है कि प्री मैच्योर को जो है OROP का बेनिफिट्स मिलना ही चाहिए। आपका क्या इसमें सुझाव है, आप भी कमेंट बॉक्स में मैसेज छोड़ सकते हैं। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।